अब हम आते हैं साक्षरता और संस्कृति पर। साक्षरता और संस्कृति के बिंदुओं पर कुछ बातें हो चुकी हैं, कुछ इशारे हो चुके हैं। थोड़ा सा हम इसको विस्तार से जानें। प्रयास ये है कि इस अध्याय में रोमन सभ्यता के हर पहलुओं के बारे में थोड़ा थोड़ा ज़रूर जान लें। और उसी परिप्रेक्ष्य में हम चलते हैं साक्षरता की बात करने और उसके संस्कृति की बात करने। इस साम्राज्य की विशेषताओं में से एक विशेषता ये थी कि एकल परिवार पर उनका ज़्यादा ज़ोर था। ये एक बहुत आधुनिक विचारधारा है और ये आधुनिक विशेषता कह कही जा सकती है। आधुनिक विशेषता का अर्थ ये है कि सामान्यतया एकल परिवार औद्योगिक रूप से विकसित देशों में, औद्योगिक रूप से जो बढ़ चुके हैं उन देशों में, उन जगहों में होते हैं। रोमन परिवार में भी वही प्रथा थी एकल साम्राज्य की, एकल परिवार की। इसका मतलब कि शायद वे लोग इस मामले में काफ़ी आगे थे, उनके विचार काफ़ी आधुनिक थे। भारत में तो आज भी जॉइंट फैमिली, संयुक्त परिवार की प्रथा है, लेकिन यदि हम उसका हिस्सा होते तो शायद हमारे यहाँ भी एकल परिवार की पद्धति ज़्यादा सामान्य रहती। जहाँ तक जवान पुत्र और उनके परिवार के लोग थे तो पुत्र अपने माँ बाप के साथ नहीं रहते। वो जैसे ही बड़े हुए फिर वो अपने अपने रास्ते चले जाते, उनके भाई भी अपने रास्ते चले जाते और उसके बदले दासों का परिवार में ज़्यादा आना जाना था, क्योंकि रोमन सभ्यता में उच्च वर्ग था और दास वर्ग था, और दास वर्ग मूल रूप से पूर्वी क्षेत्र के थे, उस रोमन एम्पायर के पूर्वी क्षेत्र के, और उनके लिए एक हर परिवार के लिए एक आवश्यकता थी दासों की, तो इसलिए दासों का शायद महत्व ज़्यादा था और उनको रखा जाता था हर परिवार में। रोमवासियों के परिवार की ये बड़ी एक सामान्य अवधारणा थी कि अरे हर घर में दास तो होना ही है। अगला बिंदु कि जो गणतंत्र का जो परिवर्ती काल था, मतलब जब बदलाहट शुरू हो गई थी, परिवर्तन आना चालू हो गया था, अब पहली सदी ईस्वी पूर्व, पहली सदी ईस्वी पूर्व में जो बदलाहट शुरू हुई थी, उस समय तक जो विवाह था, विवाह का रूप ऐसा था कि पत्नी अपनी पति की संपत्ति नहीं देती थी।
पत्नी की संपत्ति पत्नी की ही रहती थी, पति की नहीं रहती थी। और इस प्रकार रोम की महिलाओं का अपनी संपत्ति पर कानूनी अधिकार था। ये भी एक बहुत आधुनिक विचारधारा है। और ये आधुनिक विचारधारा का आज से 2000 वर्ष पूर्व के साम्राज्य में होना इस बात का परिचायक है कि रोमन साम्राज्य अपनी विचारों आदि में बहुत आगे था। संपत्ति में कानूनी प्रावधान के बाद हम ये भी जानें कि जो पति की संपत्ति होती थी, उस पर भी उसका कुछ अधिकार होता था और साथ में उसको वैधिक स्वतंत्रता थी। वैधिक स्वतंत्रता मतलब कानूनी रूप से वह स्वतंत्र थी। तलाक आदि के मामले में भी आपको पहले मैंने बताया कि तलाक सरल था। पति द्वारा पत्नी को तलाक या पत्नी द्वारा पति को तलाक केवल विवाह भंग होने की सूचना से हो जाता था। ये तो बहुत ही आधुनिक परिवार की कल्पना है। आज जो पश्चिमी देश में इतना सामान्य हो चुका है तलाक, ये पद्धति उस समय रोमन सभ्यता में थी, आज से 2000 वर्ष पूर्व। ये भी एक बड़ी रोचक बात है। तो विवाह और तलाक दोनों ही सरल थे, कोई खास मुद्दे नहीं थे। विवाह की उम्र की बात करें तो देखिए, आज भारत में बाल विवाह भी अभी भी बहुत प्रचलित है, यद्यपि वो गैर कानूनी है। कानूनी प्रावधान संवैधानिक तरीकों से इस पर काफ़ी लगाम गई है, लगाई गई है, लेकिन फिर भी हम उतने सफल नहीं हो पाए हैं। दूसरी ओर आज से 2000 वर्ष पूर्व की रोमन सभ्यता में पुरुषों की आयु 28-30 और महिलाओं की आयु लगभग 22-23 के आसपास होती थी। 22-23 वर्ष की उम्र में महिलाओं का विवाह होता था, लड़कियों का विवाह होता था और 28-29 या 30-32 के आसपास पुरुषों का विवाह होता था। वो आज भी यही विवाह के वर्ष सही वैवाहिक वर्ष माने जाते हैं विश्व में भी, और भारत भी इस दिशा में अग्रसर है। भारत में आप देखेंगे कि यद्यपि विवाह की उम्र पुरुषों के लिए 21 वर्ष है, लड़कियों के लिए 18 वर्ष है, अब प्रावधान बनाने की तैयारी है कि विवाह के वर्ष को बढ़ाया जाए, लेकिन ये कानूनी प्रावधान अब होगा लागू, और जब होगा समय बताएगा। लेकिन फिर भी सामान्यतः देखा जा रहा है कि भारत में पढ़े लिखे वर्ग के लोग, मध्यम श्रेणी के लोग और जो लोग नौकरी चाकरी कर रहे हैं, वे लोग 27-28 वर्ष की उम्र में विवाह कर रहे हैं। लेकिन रोमन सभ्यता में आज से 2000 वर्ष पूर्व इस प्रथा का होना, इस विश्वास का होना, ये स्वयं में एक आँख खोलने वाली बात है।
लड़का लड़की के बीच जो आयु का अंतर रहता था वो थोड़ा अच्छा रहता था, थोड़ा ज़्यादा रहता था। परिवार की रजामंदी से ही विवाह होते थे, लेकिन पतियों का अधिकार जो है वो पत्नियों पर बहुत बना रहता था। वे अपने पत्नियों पर हावी रहते थे। आगे कुछ और बातें हम बताएँगे, हावी किस तरीके से रहते थे। पत्नी अपने पति के मातहत थी, पति का पत्नी पे अधिकार और उनका हावी होना। बिशप, कैथोलिक बिशप जो थे ऑगस्टीन, उन्होंने तो अपना जीवन जो साउथ अफ्रीका में, उत्तरी अफ्रीका में बिताया है। आप नक्शे में देखेंगे कि जो पूरा उत्तरी अफ्रीका का क्षेत्र था वो रोमन साम्राज्य का हिस्सा था, यानी मेडिटेरेनियन सी के ठीक नीचे का जो लंबा हिस्सा है उत्तरी अफ्रीका का, वो रोमन साम्राज्य का हिस्सा था। और वहाँ की बात करते हुए बिशप ऑगस्टीन का कहना है कि उनकी जो खुद की माँ थी उसकी पिटाई उसके पिताजी करते थे बहुत, यानी पिताजी को अधिकार था कि वो माँ की पिटाई कर सकें, बच्चों की पिटाई कर सकें, और शरीर में पिटाई के बहुत से निशान थे। छोटे बड़े सभी शहरों में जो औरतें होती थीं वे पिटाई का निशान जब तक बताती थी उनके शरीर में दिखाई देता था। तो यानी पिता का बहुत ज़्यादा दबदबा था परिवार में, और पिता का अपनी संतानों पर भी काफ़ी नियंत्रण होता था। और हो सकता है शायद इस कठोर नियंत्रण का ही परिणाम कि बड़े होने पर तुरंत बच्चे दूसरे पर दूसरी जगह चले जाते थे और एकल परिवार के रूप में माँ-बाप बच जाते थे और दास साथ में रहते थे। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि ईसाई सभ्यता में या तत्कालीन रोमन सभ्यता में कई विचार ऐसे थे जो आधुनिक हैं। चलिए कुछ और उदाहरणों की ओर बढ़ते हैं जो रोमन सभ्यता कितनी विकसित थी या रोमन सभ्यता कितनी आधुनिक थी, इस बात की ओर इशारा करते हैं और साथ ही ये भी बताते हैं कि रोमन सभ्यता की कुछ बुराइयां थीं। उदाहरण के लिए कई बार ऐसी घटनाएँ सामने आई हैं, उसके उदाहरण मिले हैं जिसमें बच्चों को, अवांछित बच्चों को मार दिया जाता था। अवांछित बच्चे यानी गैर कानूनी विवाह के पूर्व, विवाह पूर्व जो ऐसे बच्चों का जन्म हो जाता है उन्हें मार दिया जाता था और उनको कोई कानूनी अधिकार भी नहीं थे। यानी हम कह सकते हैं कि रोमन साम्राज्य में सामाजिक क्षेत्र में पुरुषों का दबाव था।
महिलाओं को मार देना, अवांछित बच्चों को मार देना और उस पर भी उनको कानूनी प्रावधान के तहत संरक्षण मिलना, ये इस बात को साबित करता है। संस्कृति के कुछ बिंदुओं को जानने के बाद अब थोड़ा साक्षरता की ओर मुड़े, उनका साक्षरता का स्तर क्या था? जहाँ तक उनके विचारों की बात है, हमने कई विचारों को जाना जो बड़े आधुनिक थे, पर क्या साक्षरता की दृष्टि में भी वे इतने ही साक्षर थे? पूर्ण साक्षरता थी? ये तो ठीक से नहीं कहा जा सकता। हाँ, लेकिन इतना जानकारी जरूर मिली है विभिन्न स्रोतों से, विभिन्न खुदाइयों से, उत्खनन से और अन्य सूत्रों से कि जो साक्षरता का स्तर था वह काम चलाऊ था, क्योंकि जो साम्राज्य इतना विस्तृत था, उसमें इतनी अलग-अलग संस्कृतियों का प्रभाव था, अलग-अलग भाषाओं का प्रभाव था कि सब जगह की शिक्षा पद्धति जो थी वो अलग-अलग थी। तो बहुत से जो ऐसे जो परिणाम हैं, कम साक्षरता आदि, वह इसलिए क्योंकि साम्राज्य बहुत विशाल हो चला था और उस ज़माने में आ, ऐसे संचार के तीव्र माध्यम भी नहीं थे जिसके जरिए एक दूसरे से निकट संपर्क बनाए रखा जा सके। शिक्षा यदि अब अलग-अलग थी, जैसे हम उदाहरण दें कि पोम्पई शहर, पोम्पई शहर में सेवेंटी नाइन ईस्वी में ज्वालामुखी पटने से काफ़ी हिस्से दफन हो गए। नवासी, उन्यासी ईस्वी में ज्वालामुखी आया पोम्पी में, और ज्वालामुखी आने से बहुत सा हिस्सा पोम्पी का दब गया। और परिणाम क्या हुआ कि दबने से वो यथावत बने रहे नीचे, और बाद में जब उनका उत्खनन किया गया तो हमें काफ़ी कुछ ठोस प्रमाण वहाँ से मिले हैं इस क्षेत्र के बारे में जानने के लिए, साक्षरता के बारे में। उदाहरण के लिए वहीं से पता लगता है कि वहाँ की जो साक्षरता की दर थी या साक्षरता की जो स्थिति थी वो एक तरीके से काम चलाऊ थी, कोई ज़्यादा नहीं थी। पॉम्पी की जो गलियाँ हैं, गलियों की जो दीवारें हैं, मकानों की दीवारें, उसमें विज्ञापन लगे हुए हैं, बने हुए हैं। विज्ञापन की भाषा, विज्ञापन का तरीका और उसके साथ ही ग्राफिटी। ग्राफिटी क्या होता है? एक तरीके से दीवारों में चित्र बनाना, विशाल दीवारों में बड़े-बड़े चित्र बनाना, वो ग्राफिटी कहलाता है। ग्राफिटी को हिंदी में अभिरेखण भी कहते हैं। तो ये ग्राफिटी और विज्ञापन, तत्कालीन विज्ञापनों के ज़रिए हमें एक अंदाज लग सकता है कि उनका जो ज्ञान था, शिक्षा का स्तर था, वह काम चलाऊ था। साथ ही कई डॉक्यूमेंट्स भी हैं, जिसमें पता लगता है कि अमुक व्यक्ति पढ़ नहीं सकता, फलाना व्यक्ति लिख नहीं सकता। तो निष्कर्ष ये कि साक्षरता कुछ व्यक्तियों तक सीमित थी, जैसे सैनिक रहे होंगे, प्रबंधक, मैनेजर आदि रहे होंगे, अधिकारी वर्ग रहा होगा, जो उच्च तबके के लोग थे उनमें साक्षरता थी। दास वगैरह की तो साक्षर होने की तो बात ही दूर। और साक्षरता से यहाँ अर्थ क्या है? जिन्हें लिखना, पढ़ना और थोड़ा बहुत गणित आ जाए। साक्षरता का अर्थ कोई साहित्यिक विद्वत्ता की बात नहीं हो रही है। यानी ऐसे लोगों की संख्या कम थी जिन्हें लिखना, पढ़ना और गणित आदि आता था, आधारभूत गणित। ये वहाँ के उत्खनन से मिलता है और उदाहरण पॉम्पी शहर का आया हुआ ज्वालामुखी है, जिसके अंदर जो कुछ दफन हुआ उसके उत्खनन से जो जानकारियाँ दिख रही हैं उस पर यह कहा जा रहा है। क्योंकि रोमन साम्राज्य बहुत विशाल था, तीन महाद्वीपों में फैला था, कई नदियों के बीच बना था, समुद्र वगैरह भी थे, तो स्वाभाविक है। अच्छा, इतना विशाल होने के साथ भौगोलिक स्थिति भी में भी बहुत भिन्नता थी। एक और मरुभूमि था सहारा का, दूसरी ओर एशिया माइनर का क्षेत्र जो तुलनात्मक दृष्टि से उसका अलग टेम्परेचर, मेडिटरेनियन सी और उसके ऊपर का हिस्सा उसकी संस्कृति अलग। तो सांस्कृतिक विविधता वहाँ पे बहुत थी, बहुत ज़्यादा हम भिन्नताएँ इस क्षेत्र में देखते हैं। और जैसा कहा गया कि संचार माध्यम नहीं के बराबर था, केवल ट्रांसपोर्ट, परिवहन के माध्यम से एक दूसरे से संपर्क था। ये जो संस्कृतियां थीं अपनी अपनी आइडेंटिटी लगभग बनाए रखी। जहाँ तक विभिन्नता की बात करेंगे तो धार्मिक और स्थानीय देवी देवताओं की विविधता थी। हर क्षेत्र के अपने देवी देवता थे, हर क्षेत्र की अपनी भाषा थी, हर क्षेत्र की अपनी वेशभूषा थी, अपना खान पान था और इसके अलावा अपने स्वयं के सामाजिक संगठन थे। जनजाति जो स्थानीय व्यक्ति थे और उनकी जो बस्तियां हैं वो फरात नदी के पश्चिम में प्रमुख भाग भाषा के रूप में थी। तो फरात नदी यानी यूफ्रेटस टाइग्रिस नदी गलाज और यूफ्रेटस, ये जो नदियाँ हैं, इनके आसपास के जो क्षेत्र हैं, यहाँ की भाषा प्रमुख थी। मिस्र में जो भाषा बोली जाती थी उसे कैप्रिक कहते हैं। उत्तरी अफ्रीका में प्यूनिक भाषा और इसके अलावा बर्बर। स्पेन में कैल्टिक भाषा C A L T I C तो ये हर क्षेत्र की अपनी अपनी भाषाएँ थीं और अपने अपने क्षेत्र में ये भाषाएँ काफ़ी मजबूत थीं, स्वतंत्र भाषाएँ थीं। इनमें कई भाषाएँ अपने तरीके से मौखिक संस्कृति के रूप में थी, जब तक कि लिपि का आविष्कार नहीं किया गया, जब तक कि लिपि का आविष्कार नहीं हुआ, इनकी संस्कृतियाँ जो थीं, इनकी जो परंपराएँ थीं, इनके जो रीति रिवाज थे, वो मौखिक थे, कहीं पर लिखे हुए नहीं थे। तो स्वाभाविक है लिपि के नहीं होने से ये दिक्कत तो होगी ही। लेकिन मौखिक स्तर पर एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन इन संस्कृतियों का जाना, रीति रिवाजों का ट्रांसफ़र होना, इस बात को साबित करता है कि विभिन्न क्षेत्र के लोग अपनी अपनी संस्कृति और भाषा के प्रति सजग थे। एक भाषा है आरमाइक। आरमाइक भाषा बहुत बाद में आई। जो भाषाओं का मैंने ऊपर उल्लेख किया है, इसमें आरमाइक भाषा अलग थी, ये काफ़ी बाद में आई। और तीसरा, तीसरी सदी का काल, आपको याद होगा, तीसरी सदी का काल वो काल है जब परिवर्ती काल और उसके बाद का काल, बीच के जो सौ वर्ष हैं, डेढ़ सौ वर्ष हैं, ये थोड़े अलग थे। तो अरमाइक भाषा का विकास तीसरी सदी के मध्य में बाइबल के अनुवाद कैप्रिक भाषा से हुआ। कैप्रिक भाषा कहाँ की भाषा थी? इजिप्त की, मिस्र की भाषा कैप्रिक, उत्तरी अफ्रीका के हिस्से में जो देश है वहाँ, तो वहाँ पर इसका विकास हो चुका था और केल्टिक भाषा का लिखा जाना भी उसी समय प्रारंभ हुआ। मतलब आ, पहली सदी के पहले, आने के पहले लगभग ये भाषा समाप्त हो चली। अब ये जो भाषाएँ जो हैं, जैसे केल्टिक भाषा और इसके बाद कैप्रिक भाषा, ये भाषाएँ अरमाइक भाषा के आने से लुप्त प्राय होने लगी और अरमाइक भाषा का प्रादुर्भाव बढ़ने लगा। इसका स्वाभाविक है, इन भाषाओं की तुलना में जिसका जिक्र किया गया है, ये वाली भाषा जो थी वह बाद में आई। इतना तय है कि जब तक कि अरमाइक भाषा आई तब तक लिपि कार्पिक में आ चुकी थी, कैप्रिक में आ चुकी थी और लिपि के आने से बाइबल का अनुवाद भी हो चुका था।
अंत में कैल्टिक भाषा का लिखा जाना प्रथम शताब्दी में पूरी तरह समाप्त हो गया। सामाजिक संरचना, राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में रोमन एम्पायर को समझने के बाद, भौगोलिक परिप्रेक्ष्य में रोमन एम्पायर की जानकारी के बाद, अब हम थोड़ा सा इसकी सामाजिक संरचना पर जाएँ। इस काल के जो इतिहासकार हैं, जिनका नाम टेसिटस, उन्होंने जो शुरू के प्रारंभिक समूह हैं, उनका वर्णन किया है। और इसमें लिखा है कि सेनेटर, अश्वारोही वर्ग के प्रमुख, जनता के जो व्यक्ति थे वो लोग, इन लोगों का संबंध राजघरानों से होता था। यानी एक वर्ग समाज में ऐसा था जो राजघराने से जुड़ा हुआ था। और इसमें कौन लोग होते थे? इसमें मूलतः अश्वारोही, सेनेटर, जो सेनेटर तो स्वयं में एक बहुत ही ऑल पावरफुल बॉडी हुआ करती थी, तो उसके सदस्य निश्चित रूप से बहुत ताकतवर होंगे, और उसके साथ ही जनता के कुछ प्रमुख वर्ग के लोग राजघराने से जुड़े हुए थे। इसके बाद ही इनका संबंध एक दूसरे से हुआ करता था, एक दूसरे से संबंधित रहते थे। दूसरा वर्ग होता था फूहड़ और निम्न स्तर के लोग, जो तमाशे दिखाते थे आदि आदि। और साथ में तीसरा वर्ग होता था दासों का। तो पहला वर्ग राजघराना और उससे जुड़े हुए लोग, जिसके लोग सेनेट आदि से जुड़े थे, समाज के अन्य उच्च वर्ग के लोगों के साथ जुड़े हुए थे। दूसरा होता था एक, जिसे हम कह लें निम्न वर्ग, और इतिहासकार टैसिटस ने उसे एक तरीके से निम्न स्तरीय वर्ग, तमाशा दिखाने वाला वर्ग कहा है। और तीसरा होता था दास। दास वर्ग का जिक्र पूर्व में हो चुका है। तीसरी सदी में, यानी वो ट्रांजिशन पीरियड में, सेनेट की संख्या बढ़ते बढ़ते एक हजार हो गई। आपको याद होगा मैंने जिक्र किया था कि सेनेट की शुरुआत सेंचुरिया कमिशिया से हुई, यानी सौ लोग होते थे उसमें। सौ के बाद वो बढ़ते बढ़ते जब जमींदारों को लिया गया, अन्य प्रभावशाली लोगों को भी इसमें लिया जाने लगा, दबाव समूह जब बढ़ने लगे तो इनकी संख्या तीन सौ तक पहुंची, पर तीसरी सदी आते आते एक हजार हो गए। और इनमें से जो आ, सेनेटरों में आधे लोग इतावली मूल के थे, यानी इटली के लोग थे, रोम के आसपास के थे, या आ, रोम के समाज से जुड़े हुए लोग थे। पाँच सौ लोग लगभग, यानी दबदबा उन लोगों का था सेनेट में।
कॉन्स्टेंटाइन प्रथम, जो एक बहुत प्रसिद्ध शासक था, उसके समय से आरंभ हुआ था। और टेसिटस, जो रोम का बहुत महत्वपूर्ण इतिहासकार था, उसने लिखा है कि सेनेटर या नाइट और अश्वारोही मिलकर एकीकृत अभिजात वर्ग समाज बना चुके थे। सेनेटर या नाइट। नाइट एक तरीके की टाइटल हुआ करती थी, उपाधि हुआ करती थी K N I G H T जिन्हें आज भी इंग्लैंड में नाइटहुड सम्मान के लिए, सम्मान के लिए बहुत प्रभावशील लोगों को ब्रिटिश कीन या किंग के द्वारा दिया जाता है, उसे नाइटहुड कहते हैं। तो उस समय भी रोमन साम्राज्य में भी इस प्रकार टाइटल उपाधि देकर भी कई लोगों को सम्मानित करते थे और उसमें सेनेटर होते थे, नाइटहुड होते थे और अश्वारोही वर्ग के लोग रहते थे। और ये लोग वही उच्च वर्ग के थे, अभिजात वर्ग के थे, जो राजघराने से जुड़े थे, जो सेनेट से जुड़े थे। इनकी कुल परिवारों में आधे जो थे वो अफ्रीकी मूल के हुआ करते थे, यानी एक और इतावली मूल के लोग काफ़ी थे, दूसरी अफ्रीकी मूल के लोग जो उत्तरी अफ्रीका के थे, जो रोमन एम्पायर में जुड़े हुए थे, वहाँ के लोग थे। समाज के दूसरे तबके की बात करें तो नौकरशाही जो थी, यानी ब्यूरोक्रेसी और उसके अलावा सेना, ये मध्यम वर्ग में गिने जाते थे। और इनमें से कुछ लोग व्यापारी भी थे, कुछ लोग सौदागर और कुछ किसान भी थे। तो ये किसान, व्यापारी वर्ग, नौकरशाही और सेना, ये एक तरीके से मध्यम वर्ग। पहला तो राजघराने से जुड़ा हुआ उच्च वर्ग, जो किसी न किसी तरीके से राजघराने से संपर्क रखता था। दूसरा हो गया मध्यम वर्ग। ये जो सम्मानित मध्यम वर्ग था, इसमें वे सेनेट पर आधारित थे, उस पर आश्रित थे और मूल रूप से सरकारी सेवा और उसके अलावा आ, कुछ राज्य के अन्य तरीके की सेवाओं में इनकी ज़रूरत होती, इनकी पूर्ति होती थी। इनका जो दायरा, कार्यक्षेत्र का दायरा था, वो यही था, सेना, उसके अलावा राज्य की सेवाएँ और साथ ही साथ आ, कुछ राज्य के अन्य कार्य। ये हुआ मध्यम वर्ग। अब तीसरा जो है निम्न वर्ग, ये सबसे विशाल समूह हुआ करता था। यदि पिरामिड हम बनाएँ तो पिरामिड में सबसे ऊपर राजशाही वर्ग, राजघराने का वर्ग जो छोटा सीमित, उसके बाद मध्यम वर्ग, और तीसरा है निम्न वर्ग, वो सबसे ज़्यादा विशाल काय अपनी संख्या में, अपने साइज में था। इसमें बहुत बड़ी संख्या में लोग आते थे और इन्हें ह्यूमोलियोरिस कहते थे। ह्यूमोलियोरिस यानी निम्न स्तर, निचले तबके के थे, समाज में निम्न श्रेणी के थे और इनमें अधिकतर मजदूर थे, श्रमिक थे जो खेतों में काम करते थे, फ़सल कटाई में काम करने वाले श्रमिक थे और इसी के बल पर उनका पालन पोषण होता था। दास या गुलाम जिनकी संख्या हजारों में थी और पश्चिमी साम्राज्य में लाए गए थे, इनकी भी संख्या बहुत बड़ी थी। तो ये लोग निम्न वर्ग में आते थे, अनस्किल्ड। इसके बाद ओलंपिडोरस जो एक राजदूत था, उसने लिखा है कि कुलीन परिवार जो थे, संभ्रांत परिवार जो थे, उनकी वार्षिक आय लगभग 4000 पाउंड सोने के बराबर थी। और आज ये जानकारी इसके द्वारा दी गई है कि जो उपज है वह उपभोग से सीधा करते थे। रोमन साम्राज्य के अंतिम शताब्दियों में चांदी का प्रचलन खत्म हुआ। याद होगा मैंने बताया था कि रोमन साम्राज्य में सोने का प्रचलन बहुत था और यदि भारत हिस्सा होता तो भारत में भी सोने के सिक्के बहुत आते। तो आपकी जानकारी के लिए कि जो रोमन साम्राज्य के जो समाप्त के वर्ष आए, उस समय आते आते चांदी की आ, का उपयोग मौद्रिक प्रणाली के रूप में समाप्त हो गया और स्पेन को जो खानों से चांदी मिलती थी वो बंद हो गई थी और स्पेन जो इस साम्राज्य का हिस्सा था वह सिक्के बनाने के लिए जाना जाता था। अब चूंकि चांदी मिलना बंद हो गया, सिक्के मिलने बंद हो गए और सरकार के पास अब चांदी बिल्कुल ही नहीं रह गई, वो कि वह इतनी चांदी नहीं रह गई कि वो उससे मुद्रा तैयार करे। रोमन साम्राज्य के अंतिम सदियों में जहां चांदी के सिक्के कम हो गए, न्यूनतम हो गए, ऐसे ही नौकरशाही वर्ग की यदि बात करें तो अपने अंतिम शताब्दियों में नौकरशाही काफ़ी धनी हो चुके थे और उनके धनी होने का एक कारण ये भी था कि उन्हें जो वेतन मिलता था वह वेतन एक तरीके से सोने के मुद्रा के रूप में मिलता था, सोने के रूप में मिलता था। तो यहाँ से हम देखते हैं कि संभवतः नौकरशाही धीरे धीरे अपनी धनाढ्यता के कारण हावी होने लगती है। और ये बात कब की है? रोमन साम्राज्य के अंतिम दशकों की, अंतिम शताब्दियों की। जैसे आज ज़मीन का शौक है लोगों को खरीदने का, यही शौक उस समय भी था और जो उच्च तबके के जो लोग थे, जिसमें उच्च अधिकारी होते थे, सैन्य अधिकारी होते थे और न्याय व्यवस्था से जुड़े हुए लोग थे, वे लोग अपनी आमदनी से ज़मीन खरीदते थे। इसके साथ ही लूट खसोट और लालच के लिए भी ये लोग जाने जाते थे। दूसरे शब्दों में, रोमन साम्राज्य के समाप्ति के शताब्दियों में उच्च वर्ग का जो दबदबा था, वह बढ़ता गया और उसका, उसके साथ साथ उसका दुरुपयोग भी बढ़ता गया। लूट खसोट, उस तत्कालीन इतिहासकार ने कहा है कि न्याय व्यवस्था में भी ये गड़बड़ियाँ दिखाई देने लगी। हालाँकि सरकार ने समय समय पर इस पर हस्तक्षेप, इस पर नियंत्रण, इस पर अपनी कठोरता लाने की कोशिश की, लेकिन जो भ्रष्ट कारनामे जो बारंबार आ रहे थे सामने, उस पर अंकुश नहीं लगाया जा सका और पूर्णतः अंकुश लगाना संभव ही नहीं था, क्योंकि साम्राज्य का विस्तार क्षेत्र यदि आप देखें तो बहुत विस्तृत है और एक केंद्र से, चाहे वो प्रांतीय राजधानियों से ही क्यों न हो, ये उस समय कठिन था कि इस पर पूरी निरंकुशता से नियंत्रण पाया जा सके और भ्रष्टाचार, दुरुपयोग, शक्ति का दुरुपयोग समय के साथ साथ बढ़ते गया। अब हम थोड़ा और वापस रोमन साम्राज्य के नक्शे की ओर जाएँ और एक तरीके से जिसे हम कहते हैं पुनरावृत्ति, संक्षिप्त में थोड़ा सा रिकैपिचुलेशन करें। इसका जो केंद्र है, आप देखेंगे कि अटलांटिक महासागर एक तरफ और एक जगह लिखा हुआ है दमिश्क। इतने लंबे क्षेत्र के बीच में कहीं पर ये रोमन साम्राज्य है। भूमध्य सागर आपको दिखाई दे रहा है। इस भूमध्य सागर के चारों ओर रोमन साम्राज्य स्थित था और भूमध्य सागर के चारों ओर स्थित होने का परिणाम ये कि रोमन साम्राज्य तीन महाद्वीपों से जुड़ा था। ऊपर में, उत्तर में यूरोप, पूर्व में एशिया, जहाँ पर आप देखेंगे एंटियोक, किस्तिनतुनिया और उसके अलावा दमिश्क, ये सब लिखा हुआ आ रहा है। नीचे दक्षिण में उत्तरी अफ्रीका का हिस्सा है, जिसकी शुरुआत आप देखिए मिस्र लिखा है, मिस्र के साथ त्रिपोलितानिया लिखा है, जो त्रिपोली आज कहलाता है, और ट्यूनीसिया आदि स्थित हैं। ट्यूनीसिया के बाजू में कार्थेज छोटे अक्षरों में दिख रहा है। कार्थेज उस समय के सबसे प्रसिद्ध शहरों में था, जिसकी स्थापना लगभग 800 बीसी में हो चुकी थी, जो आपको बताया था। यद्यपि रोम की स्थापना हुई 1000 बीसी के आसपास। भूमध्य, दूसरे शब्दों में भूमध्य सागर के चारों ओर ये स्थित। इनको यदि हम थोड़ा और समझें तो उत्तर में देखिए काला सागर, ब्लैक सी। इसके और हम पूर्व में जाते हैं तो हम जानते हैं कि कुछ दूसरा साम्राज्य वहाँ फैला हुआ था, तो दूसरे साम्राज्य का हिस्सा वो था। तो कुल मिलाकर रोमन साम्राज्य का जो क्षेत्र था वह भूमध्य सागर और उसके आसपास का, और उसमें मूलतः ये शहर आते हैं या और ये समुद्र आते हैं, ये छोटे शहर, ये बड़े शहर, ये समुद्र, और उसके अलावा दूसरी, दूसरे साम्राज्य से जुड़े हुए पड़ोसी कुछ देश। इस विस्तृत क्षेत्र में हम ये मान सकते हैं कि दक्षिण से पूर्वी अरब तक का जो पूरा हिस्सा है, और कभी-कभी जो अफगानिस्तान की तरफ बढ़ जाता है, काला सागर के यदि हम आगे बढ़ें पूर्व की तरफ, का ब्लैक सी के पूर्व की तरफ बढ़ें तो कैस्पियन सी आएगा, जो आप दूसरे नक्शे में देखेंगे। और देखिए वो कैस्पियन सी से लेकर अफगानिस्तान और उसके आगे तक भी थोड़ा कई बार ईरान का क्षेत्र रहा, और इस प्रकार ये क्षेत्र ईरान के कब्जे में रहे। इन्हीं दो साम्राज्यों को लेकर, इन्हीं दो नक्शों को यदि हम जोड़ें तो दो विस्तृत साम्राज्य मिलेंगे, जिसको लेकर चीन मानता था कि ये पश्चिम है और उसे बृहत चीन के रूप में उसे समझता था। बृहत चीन यानी चीन के बाद विस्तृत क्षेत्र, दूसरा विस्तृत क्षेत्र। तो ये दो साम्राज्यों को मिलाने से वह बृहत चीन एक तरीके से निर्मित होता था।